दोस्तों, काफ़ी सारे दोस्तों मेरे पास कमेंट आ रहा था, सर udid card के लिए कैसे अप्लाई करें, इसके बारे में एक वीडियो बनाया। तो दोस्तों इस वीडियो के माध्यम से आपको कंप्लीट जानकारी देने वाला हूँ। इसमें दोस्तों मैं आपको लाइव प्रूफ भी दिखाने वाला हूँ कि आपको udid card के लिए कैसे अप्लाई करना होता है, क्या इसका प्रोसेस रहता है। तो दोस्तों यदि आप में भी किसी प्रकार की कोई डिसेबिलिटी है और आप अपना udid card के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो आप इस वीडियो को पूरा देखिए। इस वीडियो में आपको स्टेप बाय स्टेप समझाने वाला हूँ कि कैसे आपको udid card के लिए अप्लाई करना होता है। तो चलिए दोस्तों देर न करते वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो मैं आपको यही सजेस्ट करूंगा कि आप हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर लें जिससे कोई आने वाला वीडियो नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। तो चलिए दोस्तों, तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको बता दूं udid card क्या है, इसको बनवाना क्यों मैंडेटरी है। दोस्तों यदि किसी पर्सन में कोई भी डिसेबिलिटी है तो उसका जो भी रिकॉर्ड होता है, यानी जो भी उनके पास जो भी सर्टिफिकेट होता है तो वो केवल स्टेट लेवल का होता है, आप उसे स्टेट लेवल के स्तर पर यूज कर सकते हैं। और दोस्तों जो udid card होता है, जो भी डिसेबिलिटी पर्सन होती हैं तो उनको दोस्तों अब सीधे केंद्र के माध्यम से जोड़ा जा रहा है, यानी उनका जो भी रिकॉर्ड है वो केंद्र के यहाँ पर भी उनका रिकॉर्ड होगा। जैसा कि आपको मालूम होगा अभी जो लेबर कार्ड थे वो स्टेट लेवल के थे और अभी ई श्रम कार्ड के माध्यम से उनको केंद्र के माध्यम से जोड़ा जा रहा है। तो उसी तरह से दोस्तों यहाँ पर udid card के माध्यम से जितने भी डिसेबिलिटी पर्सन है तो उनका भी डेटा अब केंद्र सरकार के पास मौजूद होगा। तो इसके लिए दोस्तों यदि आपको किसी सरकारी योजना का लाभ लेना है तो दोस्तों आपको अपना ये कार्ड जरूर बनवा लेना चाहिए। ये कार्ड उन्हीं लोगों के लिए जिनमें किसी भी प्रकार की कोई भी डिसेबिलिटी है। तो दोस्तों इसके लिए आपको कैसे अप्लाई करना होता है, क्या क्या इसके डॉक्यूमेंट देने होते हैं। डॉक्यूमेंट की दोस्तों हम बात करें, एक आपके पास पासपोर्ट साइज फोटो होना चाहिए, एक आधार कार्ड होना चाहिए, उसके बाद में दोस्तों आपके पास एक विकलांग सर्टिफिकेट होना चाहिए, जो भी आपके मेडिकल ऑफिसर यानी जो भी आपके डिस्ट्रिक्ट के मेडिकल ऑफिसर के यहाँ से जारी हुआ होता है वही आपका सर्टिफिकेट यहाँ पर होना चाहिए। इतने डॉक्यूमेंट आपके पास हैं तो आप बड़ी आसानी से udid card के लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसके लिए दोस्तों आपको कोई भी ब्राउजर ओपन कर लेना है, जैसे मैंने यहाँ पर ओपन कर लिया। यहाँ पर आपको सर्च बार में आना है, यहाँ पर आपको udid card इतने टाइप करने के बाद में आपको सर्च पर क्लिक कर देना है। जो सबसे पहले आपको यहाँ पर लिंक मिल जाएगा यूनिक डिसेबिलिटी आईडी, आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है। तो दोस्तों इसका लिंक आपको वीडियो को डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा, आप वहाँ पर जैसे क्लिक करेंगे तो आपको इस सीधे पेज पर इस पर आ सकते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा अप्लाई फॉर डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट या udid card, आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों जो भी आवेदन पत्र होता है वो यहाँ पर ओपन होके आ जाता है। तो यहाँ पर आपको सबसे पहले पर्सनल डिटेल को आपको फिल करना होगा। जो भी आपका फॉर्म है वो आपको चार स्टेप में कंप्लीट होता है। सबसे पहले पर्सनल डिटेल, उसके बाद डिसेबिलिटी, उसके बाद एम्प्लॉयमेंट डिटेल, उसके बाद आइडेंटिटी डिटेल। तो इस तरह से दोस्तों आपका चार स्टेप में यहाँ पर कंप्लीट होता है। तो सबसे पहले आपको पर्सनल डिटेल, यहाँ पर जो भी एप्लीकेंट है, जो भी आपका नाम है, फर्स्ट नाम है, उसको आप यहाँ पर फिल करते हैं। यहाँ पर मिडिल नाम है तो उसको फिल कर सकते हैं। यहाँ पर एप्लीकेंट सरनेम या उनका जो भी लास्ट नेम है तो यहाँ पर फिल कर दें। तो यहाँ पर दोस्तों सबसे पहले आपको अंग्रेजी में फिल करना होता है। यहाँ पर दोस्तों जो भी आपने डिटेल यहाँ पर अंग्रेजी में फिल किया हुआ है वही डिटेल आपको यहाँ पर हिंदी में भी फिल करनी होती है। जैसे मैं आपको यहाँ पर बता दूँ, जैसे आपका नाम है उसके बाद में आपको यहाँ पर हिंदी में फिल करना है तो आप यहाँ पर जैसे इंग्लिश में फिल करेंगे उसके बाद में आप जैसे स्पेस का आप बटन क्लिक करेंगे तो उसके बाद में जो ऑटोमेटिक यहाँ पर हिंदी में कन्वर्ट हो जाएगा। तो इसी तरह से दोस्तों आपको यहाँ पर एप्लीकेंट फादर्स नेम यानी जो भी आपके पिताजी का नाम है, उसके बाद में आपको यहाँ पर मदर्स नेम, यहाँ पर आपको डेट ऑफ बर्थ, यहाँ पर आवेदक के पिता का नाम हिंदी में फिल कर दें, यहाँ पर माता का नाम फिल कर दें। यहाँ पर दोस्तों जैसे ही आप डेट ऑफ बर्थ चूज करेंगे उसके बाद में ऑटोमेटिक यहाँ पर फिल होके आ जाएगी जितनी भी आपकी एज होगी। यहाँ पर आपको अपना जेंडर चूज कर लेना है, जो भी जेंडर हो। यहाँ पर आपको कोई मोबाइल नंबर फिल कर देना है। यहाँ पर दोस्तों आपको कैटेगरी, आपको कैटेगरी चूज कर लेना है जिस भी कैटेगरी से आप बिलोंग करते हैं। यहाँ पर दोस्तों ब्लड ग्रुप यदि आपको मालूम हुआ है आप उसको चूज कर सकते हैं। यहाँ पर दोस्तों मैरिटल स्टेटस, जो भी एप्लीकेंट है वो विवाहित है या अनमेरिड है वो आप यहाँ से चूज कर लें। उसके बाद दोस्तों रिलेशन विद पीडब्ल्यूडी, जो भी यहाँ पर फॉर्म को फिल कर रहा है उनका डिसेबिलिटी पर्सन के साथ क्या रिलेशन है वो आप यहाँ से चूज कर लें। यदि आप खुद के लिए यहाँ पर फिल कर रहे हैं तो आप यहाँ पर सेल्फ चूज कर सकते हैं। अदरवाइज यदि आप किसी दूसरे के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो उनका नाम आपको यहाँ पर फिल करना होगा। उसके बाद में जो भी उनका कॉन्टैक्ट नंबर है तो वो कॉन्टैक्ट नंबर आपको यहाँ पर फिल करना होगा। यहाँ पर दोस्तों आपको एक फोटो को अपलोड करना होगा, जो भी आपका फोटो पंद्रह सौ तीस के बी के बीच में होना चाहिए। यहाँ पर दोस्तों आपको सिग्नेचर को स्कैन करना होगा। यदि जो भी कस्टमर है वो सिग्नेचर करना नहीं आता है तो आपको उनका थंब भी यहाँ पर लगवाना होगा। जो भी साइज है वो तीन के बी से तीस के बी के बीच होना चाहिए। यहाँ पर दोस्तों आपको एड्रेस को फिल करना होगा, जो भी आपका एड्रेस है वो आप फुल एड्रेस को यहाँ पर फिल कर दें। यहाँ पर दोस्तों हिंदी में आपको फिल करना है। यहाँ पर आपको स्टेट चूज कर लेना है, जो भी आपका स्टेट पड़ता हो। यहाँ पर आपको डिस्ट्रिक्ट, यहाँ पर आपको सब डिस्ट्रिक्ट यानी तहसील, यहाँ से आपको अपना गांव, यहाँ पर आपको पिन कोड को फिल कर देना है। यहाँ पर दोस्तों आप जो भी एड्रेस प्रूफ में जो भी आईडी देना चाहते हैं, जैसे मैं यहाँ पर आधार कार्ड को देने वाला हूँ तो वो आप यहाँ से चूज कर लें। तो यहाँ पर दोस्तों आप जो भी आईडी को चूज करेंगे तो वही आईडी आपको यहाँ पर अपलोड करना होगा। यहाँ पर आपको परमानेंट एड्रेस को फिल करना होगा। यदि आपका जो भी कम्युनिकेशन और जो भी परमानेंट एड्रेस सेम है तो आप यहाँ पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो जो भी ऑटोमेटिक जो ऊपर का एड्रेस होगा वो यहाँ पर ऑटोमेटिक फिल हो जाएगा। उसके बाद आपको स्क्रॉल डाउन करना है। यहाँ पर दोस्तों आपको एजुकेशन डिटेल को देना होगा, जो भी आपने एजुकेशन की है उसकी डिटेल आप यहाँ पर देनी होगी। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर नेक्स्ट के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। तो चलिए दोस्तों मैं इस डिटेल को फिल कर लेता हूँ। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर अगला पेज ओपन होगा। यहाँ पर आपको डिसेबिलिटी डिटेल, जो भी आपकी डिसेबिलिटी डिटेल है वो आपको यहाँ पर फिल करनी होगी। सबसे पहले आपको यहाँ पर do you have disability certificate, क्या आपके पास डिसेबिलिटी यानी विकलांग प्रमाण पत्र है? तो यहाँ पर दोस्तों आपको यस या नो में आंसर देना है। मैं यस पर क्लिक कर दूंगा। यहाँ पर जो भी आपके पास डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट है वो आपको यहाँ पर अपलोड करना होगा। यहाँ पर जो भी रजिस्ट्रेशन नंबर यानी जो भी सर्टिफिकेट नंबर है वो आप फिल कर दें। यहाँ पर आपको डेट ऑफ इशू यानी जिस भी दिन आपका जो भी सर्टिफिकेट है वो इशू हुआ है तो वो आप यहाँ पर कैलेंडर के माध्यम से चूज कर लें। डिटेल ऑफ इश्यूइंग अथॉरिटी, जिसके भी माध्यम जो भी आपके अथॉरिटी है, जिसके भी माध्यम से आपका सर्टिफिकेट इशू हुआ है तो उनका नाम आपको यहाँ से सिलेक्ट कर लेना है। यानी जो भी आपका सर्टिफिकेट है वो चीफ मेडिकल ऑफिस से हुआ है या मेडिकल अथॉरिटी से हुआ है वो आप यहाँ से चूज कर लें। डिसेबिलिटी परसेंटेज, तो दोस्तों जो भी डिटेल होती है वो आपके जो भी विकलांग प्रमाण पत्र होता है उस पर ये मेंशन होती है कितनी परसेंट से डिसेबिलिटी है, वो आप यहाँ से चूज कर लें। यदि आपके पास डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट नहीं है तो आप यहाँ पर नो पे ही रहने दें। यहाँ पर दोस्तों डिसेबिलिटी टाइप, आप यहाँ से डिसेबिलिटी टाइप चूज कर लें, जिस भी तरह की डिसेबिलिटी है।
वो आप यहाँ से चूज कर लें। यहाँ पर आपको पूछा जाता है डिसेबिलिटी सिंस या डिसेबिलिटी बर्थ, यानी जो भी डिसेबिलिटी है वो जन्म के समय से ही है, तो आप यहाँ पर चूज कर लें। यदि डिसेबिलिटी कब से हुई है वो आप यहाँ से चूज कर लें, जिस भी सन से हुई है वो आप यहाँ से चूज कर लें कि कब से डिसेबिलिटी है। यहाँ पर डिसेबिलिटी एरिया, जिस भी भाग में आपकी डिसेबिलिटी यानी जो भी भाग आपका विकलांग है वो आप यहाँ से चूज कर लें। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर नेक्स्ट के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। तो चलिए दोस्तों, उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर एम्प्लॉयमेंट डिटेल, यहाँ पर आपको एम्प्लॉयमेंट डिटेल को देना होगा। सबसे पहले आप यहाँ से चूज कर लें आप एम्प्लॉयड है या अनएम्प्लॉयड है। उसके बाद दोस्तों ऑक्यूपेशन, आप काम क्या करते हैं वो आप यहाँ से चूज कर लें। यहाँ पर लिस्ट दे रखी है उसके हिसाब से आप यहाँ पर चूज कर लें आप काम क्या करते हैं। यहाँ पर दोस्तों पूछा जाता है आप किस श्रेणी में आते हैं, आप एपीएल में आते हैं या बीपीएल में आते हैं, जिस भी श्रेणी में आप आते हैं वो आप यहाँ से चूज कर लें। आप यहाँ पर पर्सनल इनकम, तो दोस्तों आपको यहाँ पर जो भी इनकम देनी है यानी खुद की इनकम देनी है यानी पर्सनल इनकम, तो जो भी आपकी बाहर से इनकम है वो आप यहाँ से चूज कर लें। तो दोस्तों जैसे ही आप यहाँ पर नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे उसके बाद में आपको यहाँ पर आइडेंटिटी डिटेल को देना होगा। सबसे पहले आप यहाँ पर प्रूफ चूज कर लें, आप यहाँ पर कौन सा प्रूफ देना चाहते हैं। जैसे मैं यहाँ पर आधार कार्ड देने वाला हूँ तो मैं यहाँ पर क्लिक कर दूंगा। यहाँ पर दोस्तों आपको पूछा जाता है कि जो भी आप आईडी में जो भी आप प्रूफ दे रहे हैं वही प्रूफ आप एड्रेस में भी दे रहे हैं, तो आपको यहाँ पर टिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों आप यहाँ पर आधार नंबर डालना चाहते हैं तो आप डाल सकते हैं। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर ये कैप्चा दिखाई दे रहा है, इसको फिल कर देना है। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर कंसेंट देना है। उसके बाद में आपको यहाँ पर प्रोसीड के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। तो चलिए दोस्तों मैं यहाँ पर जल्दी से कर लेता हूँ। तो दोस्तों जैसे ही आप प्रोसीड पर क्लिक करेंगे उसके बाद में आपने जो भी डिटेल को फिल किया हुआ है वो डिटेल यहाँ पर पूरी डिटेल आपके सामने ओपन होके आ जाएगी। जैसे कि आप मेरे केस में देख सकते हैं यहाँ पर जो भी डिटेल है वो पूरी डिटेल यहाँ पर ओपन होके आ गई है। उसके बाद दोस्तों यदि आपको यहाँ पर कोई भी मिसमैच दिखाई देती है कोई भी डिटेल, तो आप इसको एप्लीकेशन को यहाँ से एडिट कर सकते हैं। या सब कुछ सही रहता है तो आपको यहाँ पर कंफर्म एप्लीकेशन के ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। तो दोस्तों जैसे ही आप यहाँ पर कंफर्म एप्लीकेशन पर क्लिक करेंगे उस, उसके बाद में आपको यहाँ पर एक पॉपअप दिखाई देगा, have you checked, क्या आपने ये चेक किया है। आपने यहाँ पर जो भी एप्लीकेशन का फर्स्ट नेम है लास्ट नेम है वो आपने यहाँ पर चेक कर लिया है। यहाँ पर आपको यहाँ पर आपको यस का ऑप्शन मिल जाता है तो यहाँ पर आपको टिक करना होगा। तो दोस्तों जो भी आपको यहाँ पर डिटेल दिखाई दे रही है तो यहाँ पर सब पर आपको टिक करना होगा। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर यस के ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद में दोस्तों आपको यहाँ पर एक एप्लीकेशन नंबर मिल जाएगा, तो आपको उसके एप्लीकेशन नंबर को नोट करके रख लेना है। आपको वहाँ पर रिसीप्ट प्रिंट करने का भी ऑप्शन मिल जाता है, तो आप वहाँ पर इसकी रिसीप्ट प्रिंट कर सकते हैं। जो भी आपने एप्लीकेशन को फिल किया हुआ है उसको भी आप वहाँ पर प्रिंट कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर जो भी आपको एप्लीकेशन नंबर मिला हुआ है उसी को आप यहाँ पर जैसे आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा ट्रैक योर एप्लीकेशन स्टेटस, आप अपने एप्लीकेशन की यहाँ से स्थिति को देख सकते हैं। जो भी आपको वहाँ पर एप्लीकेशन नंबर मिला हुआ है तो आप उसको यहाँ पर फिल करेंगे। उसके बाद में आपको यहाँ पर गो के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो जो भी आपकी एप्लीकेशन की स्थिति होगी तो वो आप यहाँ से ट्रैक कर सकते हैं। उसके बाद में दोस्तों जो भी आपका एप्लीकेशन होगा उसको वेरीफाई किया जाएगा। वेरीफाई के कंप्लीट होने के बाद में या सब कुछ डिटेल को आपको ने बिल्कुल सही फिल किया है तो उसके बाद में आपका जो भी एप्लीकेशन होगा उसको वेरीफाई कर दिया जाएगा और उसके बाद दोस्तों यहीं से आप उसको UDID card को डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों यही प्रोसेस होता है UDID card को अप्लाई करने का। तो दोस्तों आशा करता हूँ ये वीडियो आपको काफ़ी पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो उसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। दोस्तों चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें।